दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. Modi सरकार के मंत्री Piyush Goyal कह रहे हैं कि महंगाई अंतर्राष्ट्रीय समस्या है। Piyush Goyal कहते हैं कि पूरे विश्व में महंगाई ज्यादा है। वो कहते हैं कि रूस और यूक्रेन के बीच जो चल रहा है, अपने देश में महंगाई का एक ये भी कारण है। लेकिन Piyush Goyal ये नहीं बता पाए कि विश्व के कई देश अपनी जनता को महंगाई से राहत पहुंचाने के लिए क्या-क्या प्रयास कर रहे हैं। क्या हमारी सरकार कर रही है?
एक अंतर्राष्ट्रीय स्थिति है, एक तरफ कोविड की महामारी है, दूसरी तरफ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है रशिया और यूक्रेन के बीच। ऐसी परिस्थिति में पूरे विश्व में महंगाई है, पूरे विश्व में कीमतें ज्यादा है।
Piyush Goyal ने petrol diesel के दामों की महंगाई को इंटरनेशनल तो बता दिया, लेकिन ये नहीं बता पाए कि पांच राज्यों में जब विधानसभा चुनाव होने थे तो 130 दिनों से ज्यादा दाम रत्ती भर नहीं बढ़े petrol diesel के। युद्ध तो तब भी हो रहा था, जब दाम तब कंट्रोल में हो सकते हैं तो अब क्यों नहीं हो सकते? इससे तो अच्छा है ना अपने यहाँ कभी चुनाव ही खत्म ना हो, कम से कम महंगाई तो नहीं बढ़ेगी। एक दौर था दोस्तों जब लोगों से कहा जाता था कि भाई petrol diesel तो रोज महंगा होता है, गाड़ी में CNG किट डलवा लो, मतलब गाड़ी CNG से चलाओ। अब जिस हिसाब से CNG के दाम बढ़ रहे हैं, लगता है CNG सीधे petrol से कंपटीशन करने में आमादा है। दिल्ली में आज यानी कि गुरुवार को एक बार फिर से CNG के दाम बढ़कर दो रुपए पचास पैसे बढ़ गए हैं। मतलब CNG के दाम अब दो रुपए पचास पैसे बढ़ गए हैं दिल्ली में, और अब दिल्ली CNG की कीमतें हो गई हैं इकहत्तर रुपए इकसठ पैसे, और हरियाणा में इसके दाम आपको देने होंगे अस्सी रुपए। ओला उबर के दाम पहले ही बढ़ चुके हैं, petrol सौ के पार कब का जा चुका है, CNG अस्सी के पार आप मिल ही रहा है, मैंने बता ही दिया है। तो मतलब CNG और petrol में फर्क अब बीस से तेईस रुपए के बीच का है। इसके साथ साथ आज से दिल्ली में पीएनजी के दाम भी बढ़ गए हैं, चार रुपए पच्चीस पैसे। नींबू तीन सौ पार है, मिर्च सौ पार है, फल सब्जियों के दामों में आग लगी हुई है, रसोई गैस नौ सौ के पार कब का हो चला। दोस्तों, विदेश में हो रही जंग को महंगाई का जिम्मेदार बताना तो बस अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ना है ना। सरकार के मंत्री तो पल्ला झाड़ लेंगे, लेकिन आम आदमी इस मुई महंगाई से कैसे पल्ला झाड़े, बताइए। आप महंगाई को लेकर Piyush Goyal के इंटरनेशनल वाले बयान को किस तरह से देखते हैं? comment बॉक्स में राय जरूर दीजिएगा। और दोस्तों, चैनल को ज्वाइन भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि हमारी आजाद पत्रकारिता को आपके सपोर्ट की जरूरत है।